हेलो दोस्तों, Rana Classes में आपका स्वागत है। तो ये बड़ी अपडेट है, ये बिहार सरकार के सरकारी सेवकों के लिए या प्रतियोगिता परीक्षाओं के लिए। तो क्या है, ये आप देख सकते हैं, आज ही का लेटर है, ऐसा नहीं कि पुराना लेटर है। क्यों निकाला गया है इस पर भी है जो कि विस्तार से चर्चा करेंगे। और ये ये जो सरकार के प्रधान सचिव हैं चंचल कुमार, ये सभी विभाग, सभी विभागाध्यक्ष, पुलिस महानिदेशक, सभी प्रमंडलीय आयुक्त, सभी जिला पदाधिकारी, सचिव बिहार लोक सेवा आयोग, सचिव तकनीकी सेवा आयोग, सचिव बिहार कर्मचारी चयन आयोग, मतलब सभी को लिखा गया है। और इसमें असर क्या पड़ने वाला है, तो प्रतियोगिता परीक्षाओं में बैठने के अवसरों के सीमा के संबंध में उपयुक्त विषय के संदर्भ में कहना है कि सामान्य प्रशासन विभाग के संकल्प ज्ञापक तेईस सौ चौहत्तर दिनांक सोलह सात द्वारा बिहार लोक सेवा एवं बिहार कर्मचारी चयन आयोग द्वारा आयोजित की जाने वाली प्रतियोगिता परीक्षाओं के संचालन अनुसंचालन कतिपय बिंदुओं पर मार्गदर्शन परिचारित किया गया। क्या था तीन के आठ में? तो प्रतियोगिता परीक्षा में बैठने के अवसरों की सीमा संकल्प संख्या पैंसठ उन्नीस दिनांक दस नौ दो हज़ार तीन के तहत समाप्त की जा चुकी है। अतः किसी भी प्रतियोगिता परीक्षा में बैठने के लिए अब सरकार अवसरों की सीमा नहीं रहेगी, परंतु सरकारी सेवकों के लिए निर्धारित अधिकतम तीन अवसरों की सीमा लागू रहेगी। तो इसको क्योंकि मैंने भी बताया था उस समय, क्योंकि स्पष्ट नहीं था कि अधिकतम उम्र वाले के, लेकिन स्पष्टीकरण किया गया है और ये आज का ही लेटर है। तो उपयुक्त प्रावधान से स्पष्ट है कि आयोग द्वारा आयोजित की जाने वाली प्रतियोगिता परीक्षाओं में के लिए बिहार राज्य के सरकारी सेवकों राज्य सरकार की सेवा में आने के उपरांत अधिकतम तीन अवसरों की सीमा होगी, किंतु राज्य के सरकारी सेवकों से भिन्न अभ्यर्थियों के लिए अवसरों की कोई सीमा नहीं होगी। तो क्या पहले जो कई बार परीक्षा देख चुके थे उन पर कोई कार्रवाई होगी या कुछ होगी? तो ऐसा कुछ नहीं, क्योंकि स्पष्टीकरण है जो कि आज दिया गया है। दूसरी बात कि क्या वो राज्य के सरकारी सेवकों से भिन्न, मतलब सिर्फ बिहार सरकार के सरकारी सेवक, चाहे आप यूपी सरकार के हों, चाहे आप केंद्र सरकार के हों, चाहे आप किसी लिमिटेड कंपनी में, सिर्फ बिहार सरकार के सरकारी सेवक हैं, सिर्फ उनको तीन अवसरों मिलेगी। लेकिन अगर अन्य राज्य सरकार के या केंद्र सरकार के, तो आपको कोई सीमा लागू नहीं होगी इसमें, मतलब इसको आप जितनी बार है दे सकते हैं। और जो अभ्यर्थी नॉर्मल अभ्यर्थी है, जो ग्रेजुएशन पास करते हैं, सर्विस में नहीं है, वो उनके लिए अवसरों की सीमा नहीं है। मतलब किन के लिए झटका है एक तरह से कह सकते हैं, या उन उनके लिए नाराज़गी होगी जो सरकारी सेवा में आने के बाद, चाहे वो किसी भी सेवा में हो। अब आप ये समझ सकते हैं, ऐसा नहीं कि कोई अच्छे, मान लीजिए कि आपकी सिलेक्शन है जो कि लिपिक के पद पर होती है और ये बीएसएससी इंटर लेवल पर ही हो रही, मान लीजिए कि आपकी ज्वाइनिंग अप्रैल में हो गई।
और आपने को क्या करना है, अगर आपकी सिलेक्शन अप्रैल के बाद, पहले की काउंटिंग नहीं होगी, अप्रैल 2022 के बाद अगर तीन बार आप बीपीएससी, बीएसएससी सबके परीक्षाओं में बैठते तो मात्र तीन बार ही बैठ सकते हैं। जहाँ पर ये लिखा रहेगा तीन अवसरों। और पहले क्या था कि आप सरकारी सेवा हैं, में स्पष्ट नहीं रहने के कारण लोग जितना बार है उतना बार दे सकते हैं, लेकिन अब जो है ये क्लियर हो गया कि आपको मात्र तीन ही अवसर मिलेगा। और इसको जो कि सभी जो कि ध्यान में मान लीजिए आवेदन तो आवेदन दे देगा, लेकिन आपकी गिनती होगी कि आप कितने अवसर है जो कि बैठे हैं। तो ये क्लियरेशन है जो कि आज किया गया है। और इससे इफेक्टिंग क्या होगा, क्योंकि बीपीएससी में जो कि स्पष्ट रूप से लिखा गया है विज्ञापन, सड़सठवीं विज्ञापन अगर आप देखेंगे, मैं कोशिश करता हूँ तो ये उनके लिए हो सकता है, हालाँकि झटका हो सकता है। सड़सठवीं बीपीएससी का नोटिफिकेशन मैं आपको दिखाने का प्रयास करता हूँ। नोटिफिकेशन तो ये आप देख सकते हैं। और ये हाल ही में उसमें लिखा हुआ था स्पष्ट रूप से, और भी कई नोटिफिकेशन में जो कि लिखा जाता है, तो उस नोटिफिकेशन को ही देखते हैं। देख सकते हैं कि दस नौ दो हज़ार तीन के आलोक में इस परीक्षा में बैठने के अवसरों की सीमा, परंतु सरकारी सेवकों को निर्धारित अधिकतम तीन अवसरों की सीमा लागू रहेगी। तो ये है जो कि स्पष्ट किया गया है, क्योंकि आज ही की तिथि से स्पष्ट किया गया है, तो ये उनके लिए है जो कि है कि आपको है जो कि अब जो है ये तीन ही बरस, तीन ही अवसर है जो कि मिलेगा। अब मान लीजिए कि ये जो बीपीएससी भरा है इसमें पांचवा अवसर हो गया होगा, तब क्या होगा, क्योंकि आपको और ये पहले ही क्लियरेशन है जो कि आज आई है, मार्गदर्शन आ जाइए, तो इसमें कोई दिक्कत नहीं होगी। लेकिन आगे की जो परीक्षा होगी उसमें जो कि आपको सोच समझ कर भरना पड़ेगा। खासकर जनरली ये देखा जाता है कि बहुत सारे लोग जो जॉब करते हैं वो उच्च पद पर है जो कि जाते हैं, तो जहाँ भी ये लिखा रहेगा उनके लिए इफेक्टिव होगा। और ये किसको ध्यान देना है, जब आप एनओसी लेते हैं तो या आवेदन के लिए फॉर्म के लिए अनुमति लेते हैं अपने विभागों से, तो ये जो है आपको लेटर मैं आपको दिखाना चाहता हूँ, इसमें ये आपको रोकेंगे। कौन रोकेंगे कि नहीं आपकी अवसर समाप्त या आपको परमिशन नहीं मिलेगी। कौन कौन, आप चाहे बिहार के किसी भी विभाग में हो, चाहे सचिवालय में हो, सभी विभागाध्यक्ष को दिया गया। पुलिस महानिदेशक, मतलब ये पुलिस के जितने भी हैं, एसपी, डीआईजी ऑफिस या थाना, ये सब ये सूचित करेंगे कि ये आपको ध्यान देना है। प्रमंडलीय आयुक्त के यहाँ जो रहेंगे वो वो कर्मी को ध्यान देंगे कि जिला पदाधिकारी, सचिव बिहार लोक सेवा आयोग, तकनीकी सेवा आयोग, मतलब सभी लोगों को स्पष्ट किया गया कि इसका मतलब यही होता है कि तीन अवसरों की सीमा का मतलब हो गया आपको कि तीन ही अफसर है जो कि तो अब जो है फॉर्म भरने के पहले आपको ध्यान देना पड़ेगा और आपके विभाग में जो जहाँ जो भी विभाग रहेगा या कार्यालय रहेगा, वो ध्यान देगा कि अफसरों की सीमा जो कि आपकी गिनती कब से होगी, जब आप बिहार सरकार में ज्वाइन कर लिया। दूसरे सरकारों के लिए नहीं है, सिर्फ़ और सिर्फ़ बिहार सरकार। और ये तीन अफसर की सीमा सिर्फ़ बिहार सरकार कर्मी को और किसी के लिए लागू नहीं है। सिर्फ़ और सिर्फ़ बिहार सरकार के सरकारी, अन्य राज्य सरकारों या केंद्र सरकारों के लिए ये नियम लागू नहीं होता, वो जितनी बार चाहे बैठ सकते हैं। और स्टूडेंट जो नॉर्मल स्टूडेंट है, ग्रेजुएशन किए, नौकरी नहीं किए नहीं कर रहे हैं, उनके लिए कोई बंदिश नहीं, आप जितनी बार भी फॉर्म जितनी बार निकलती एज है आपकी भर सकते हैं। तो ये आप लोगों को, बहुत लोगों को समझ में आ गया होगा। तो इसी के साथ धन्यवाद।